पब्लिक टीवी आपकी आवाद लोकसभा चुनाव से पहले एक पार फिर नेताओं के बोल बिगडने लगे हैं अब सपा के प्रत्याशी रुची बीरा ने मंच से ही पुलिस अधिकारियों को छले आम धमकी दी है उन्होंने मंच से जन्ट सवा को संबोदित करते हुए पुलिस अधिकारियों से कहा कि अपनी अवकात में रहो और ये भी बताना चाहते हूँ या भेडिया भेडिया सुन रही हूँ मैं गाओंवाओं में सता आ गया है लोगों को लोगों में छूटे मुकर में लिखवाए गये है जो लोगों की जमीन कवजाई गई है लोगों को डराया जा रहा है लोगों को धंकाया जा रहा है मैं आप से बताना चाहती हूं कि आरे भेड़िये का शिकान मैं करूंदी यह बताना चाहती हूं आप लोगों से कहना चाहती हूं अपने गोट की परसेंटेज को बढ़ाओ किसी भी फील्ड में हो चाहे स्पोर्ट में हो चाहे नजमीती में हो चाहे एजुकेशन में हो, मेडिकल में हो, किसी भी एरोमेटिक हो, किसी भी फील्ड में अगर महिला को जिम्मिदारी दी गई है तो उसने अपने आपको साबित किया है, काम किया है और बहुत अच्छे से अच्छा काम करके दिखाया है अरे मैं अपनी बहनों से कहना चाहती हूँ, तुम देश की आदी आबादी हो, मैं तुम्हारी लेलाई लेने का काम करूँगी, मैं तुम्हारी आवाज बनने का काम करूँगी और एक बात कहना चाहती हूँ, कि सारी धरावी साथ दे, तो और बात है, और तु धरावी साथ दे, तो और बात है अरे पहनो, जब हम एक से एक चुड़ते जाएंगे, एक से एक कारवा बनता चला जाएगा मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ, कि सब लोग पूरी पाँचों के धान सरहों में घूम रही हूँ मैं आपको बताना चाहती हूँ, कि मेरे समाज का वोट, दलिस समाज का वोट, सैनी समाज का, कश्यप समाज का, चुहां समाज का, हर समाज का, जिनका में है नाम लेने पारे हूँ, ब्राम्मर हो, वेश्य हो, सर्दान हो, कश्यप हो, हर विरादरी का वोट, मेरे मुस्लिम प्रफाइएं के साथ खड़ा है और इस बार चुनाव बिल्कुल एक तरसा है और यह भी बताना चाहते हूं यह भेडिया भेडिया सुन रही हूं मैं गाओं गाओं में सताया गया है लोगों को लोगों मैं जूटे मुतर में लिखवाए गये है जो लोगों की जमीन कमसाई गई है लोगों को डराया जारा है लोगों को धंकाया जारा है मैं आपसे बताना चाहती हूं प्यारे भेडिये का शिकान मैं करूंदी यह बताना चाहती हूं